Hablas español? Parlez-vous français? यदि आपका जवाब सी, वी या ख्वे है और आप इसे हिंदी में देख रहे हैं तो संभव है आप दुनिया के द्विभाषी और बहुभाषी समुदाय में शामिल हैं। और यात्रा करने या सबटाइटल के बिना फ़िल्में देखने में आसानी के अलावा दो या अधिक भाषाएँ जानने का मतलब ये है कि आपका मस्तिष्क आपके एक भाषी मित्रों से अलग ढंग से दिख और काम कर सकता है। तो किसी भाषा जानने का वास्तव में क्या मतलब होता है? भाषा की क्षमता को आमतौर पर दो सक्रिय भागों, बोलने और लिखने, और दो निष्क्रिय भागों, सुनने और पढ़ने से मापा जाता है, जबकि संतुलित द्विभाषी के पास दोनों भाषाओं पर समान क्षमताएँ होती हैं। दुनिया भर के अधिकांश द्विभाषी अपनी भाषाओं को विभिन्न अनुपात में जानते हैं और उनका उपयोग करते हैं और उनकी स्थिति तथा प्रत्येक भाषा को सीखने के तरीके पर निर्भर करते हुए उन्हें तीन साधारण प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है। चलिए हम उदाहरण के लिए गैब्रियला को लेते हैं, जिसका परिवार जब वो दो वर्ष की थी तब पेरू से अमेरिका आकर बस गया था। एक यौगिक द्विभाषी के रूप में गैब्रियला दो भाषाई कोड एक साथ विकसित करती है, जिनकी अवधारणाएँ समान होती हैं, जिससे वो अपने आसपास की दुनिया को समझते समय अंग्रेज़ी और स्पेनिश दोनों भाषाएँ सीखती है। दूसरी ओर उसका किशोर भाई अवधारणाओं के दो सेटों के साथ काम करने वाला कोऑर्डिनेट द्विभाषी हो सकता है, जो स्कूल में अंग्रेज़ी सीखता है और घर पर और मित्रों के साथ स्पेनिश बोलना जारी रखता है। अंत में संभव है कि गैब्रियला के माता पिता सबऑर्डिनेट द्विभाषी हैं, जो दूसरी भाषा को अपनी प्राथमिक भाषा में से फ़िल्टर करते हुए उसे सीखते हैं, क्योंकि सभी प्रकार के द्विभाषी लोग लहजे या उच्चारण पर ध्यान दिए बिना कोई भाषा पूरी तरह से सीख सकते हैं। साधारण प्रेक्षक को हो सकता है फ़र्क नज़र न आए, लेकिन ब्रेन इमेजिंग तकनीक में हाल की उन्नति ने न्यूरोलिंग्विस्ट्स को इस बारे में संकेत दिए हैं कि भाषा सीखने के विशिष्ट पहलू द्विभाषी मस्तिष्क को कैसे प्रभावित करते हैं। ये सबको पता है कि मस्तिष्क का बायां गोलार्ध तार्किक प्रक्रियाओं में अधिक प्रभावशाली और विश्लेषणात्मक होता है और दायां गोलार्ध भावनात्मक व सामाजिक प्रक्रियाओं में अधिक सक्रिय होता है। हालाँकि ये मात्रा से संबंधित है और पक्का विभाजन नहीं है। तथ्य ये कि भाषा में दोनों तरह के प्रकार्य शामिल होते हैं, जबकि पार्श्वीकरण आयु के साथ धीरे धीरे विकसित होता है, जिससे क्रिटिकल पीरियड परिकल्पना का जन्म हुआ है। इस सिद्धांत के अनुसार बच्चे भाषाओं को अधिक आसानी से सीखते हैं, क्योंकि उनके विकासशील दिमाग की प्लास्टिसिटी उन्हें भाषा सीखने के दौरान दोनों गोलार्धों का उपयोग करने देती है, जबकि अधिकांश वयस्कों में भाषा एक ही गोलार्ध आमतौर पर बाएँ वाले में सीमित रह जाती है। यदि ये सच है तो बचपन में कोई भाषा सीखने से आपको उसके सामाजिक और भावनात्मक संदर्भों की अधिक समग्र समझ मिल सकती है। इसके विपरीत हालिया शोध ने दर्शाया है कि जो लोग वयस्क होने के बाद कोई दूसरी भाषा सीखते हैं, वे अपनी मूलभूत भाषा की तुलना में दूसरी भाषा में समस्याओं का सामना करते समय कम भावनात्मक पूर्वाग्रह और अधिक तर्कसंगत दृष्टिकोण प्रदर्शित करते हैं। लेकिन आपने चाहे जब भी अतिरिक्त भाषाएँ सीखी हों, बहुभाषी होने से आपके दिमाग को कुछ उल्लेखनीय फायदे मिलते हैं। इनमें से कुछ तो दिखाई भी देते हैं, जैसे कि ग्रे मैटर का अधिक घना होना, जिसमें आपके दिमाग के अधिकांश न्यूरॉन और सिनैप्स होते हैं, और दूसरी भाषा में बात करते समय कुछ क्षेत्रों में अधिक गतिविधि होना। द्विभाषी दिमाग को अपने जीवन भर में प्राप्त होने वाली उन्नत कसरत अल्जाइमर्स और डिमेंशिया जैसे रोगों के आरंभ में पाँच वर्षों तक का विलंब करने में मदद कर सकती है। द्विभाषावाद के प्रमुख संज्ञानात्मक लाभों का विचार अब सहज लग सकता है, लेकिन इससे पहले के विशेषज्ञों को आश्चर्य हुआ होता। 1960 के दशक से पहले द्विभाषावाद को एक ऐसी कमजोरी माना जाता था जो बच्चों को भाषाओं की पहचान करने में बहुत अधिक ऊर्जा खर्च करने के लिए मजबूर करके उनके विकास को धीमा कर देती थी। यह दृष्टिकोण काफी हद तक दोषपूर्ण अध्ययनों पर आधारित था और जबकि एक हालिया अध्ययन ने दर्शाया कि क्रॉस लैंग्वेज परीक्षणों में कुछ द्विभाषी छात्रों के लिए प्रतिक्रिया समय और त्रुटियां बढ़ जाती हैं, उसने ये भी दर्शाया कि भाषाओं के बीच बदलाव करने के लिए जरूरी प्रयास और ध्यान ने पृष्ठीय प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स में गतिविधि को बढ़ाया और संभावित रूप से मजबूत किया। ये दिमाग का वो भाग है जो निष्पादक प्रकार्य, समस्याएं हल करने, कार्य स्विच करने और अप्रासंगिक जानकारी को फिल्टर करते हुए ध्यान केंद्रित करने में बड़ी भूमिका निभाता है। तो संभव है कि द्विभाषावाद आपको आवश्यक रूप से अधिक होशियार नहीं बनाता है, लेकिन वो आपके दिमाग को अधिक स्वस्थ, पेचीदा और सक्रिय जरूर बनाता है। और भले ही आपको बचपन में दूसरी भाषा सीखने का सौभाग्य न मिला हो, आप अब भी खुद पर एक अनुग्रह कर सकते हैं और हेलो से आगे निकलकर ओला, बोंजू या ह्वे बोलना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि जब हमारे दिमाग की बात आती है तो थोड़ी कसरत भी उपयोगी हो सकती है। एक से अधिक भाषा बोलने से आपके मस्तिष्क को कैसे लाभ होता है, जानिए इस वीडियो से, और हर हफ्ते कुछ नया सीखने के लिए सब्सक्राइब करें पर क्लिक करें।